बारहवीं पास पे Indian Coast Guard Navik general duty यानी जीडी की जो वैकेंसी निकाली गई है 260 पदों पे। अगर आप बारहवीं पास हैं, फिजिक्स और मैथ आपका विषय है बारहवीं में, तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। परसेंटेज की कोई यहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं है। अब बारहवीं जो है फिजिक्स और मैथ कितना भी परसेंट से पास है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आपकी उम्र अठारह से बाईस वर्ष होनी चाहिए तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ डेट ऑफ बर्थ का जो है लिमिट भी दिया हुआ है और अपर एज में भी छूट मिलता है फाइव ईयर्स एस सी को और थ्री ईयर्स ओबीसी को, तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे आपको फॉर्म को भरना है Step by Step. मैं आपको जो एक लाइव फॉर्म फिल करके बताऊंगा ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो और आप इजीली जो है फॉर्म को अप्लाई कर सके। लाइव फोटो, इसके अलावा फोटो का इंस्ट्रक्शन, सिग्नेचर, सारा चीज जो है हम आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस के साथ बताएंगे। वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन आपको जो है पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है कि कैसे आपको जो Indian Coast Guard Navik GD का फॉर्म को अप्लाई करना है। तो देखिए फॉर्म भरने के लिए ना आपको आना होगा इस वेबसाइट पे। इसका मैंने लिंक आपको जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया, आप क्लिक करके यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ आने के बाद आप सारी जानकारी को पढ़ लीजिएगा। Important date, application fee, age limit, सब चीज यहाँ पे दे दिया गया है। इसके अलावा आप यहाँ पे आएंगे तो अप्लाई लॉगिन का ऑप्शन है और यहाँ डिटेल नोटिफिकेशन का भी ऑप्शन मिलेगा और apply online पे मिलेगा। आप apply online पे क्लिक करेंगे। जिस apply online पे क्लिक करेंगे यहाँ पे इस प्रकार से आपका जो फॉर्म खुल जाएगा। अब यहाँ पे जो भी जानकारी देना है, फादर्स नेम, मदर्स नेम, वो सब जो आपको मैट्रिक के जो मार्कशीट होता है ना उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे जो है देना होता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे मिस्टर आएगा, आप वही रहने देंगे। यहाँ पे अपना पूरा नाम लिखेंगे जो भी आपका नाम है मैट्रिक के मार्कशीट अकॉर्डिंग, फिर फादर्स नेम, फिर मदर्स नेम, मिस्टर, एमआरएस, ये सब कुछ नहीं यूज करना है। यहाँ नेशनलिटी बताना है या जेंडर बताना है। यहाँ पे देखिए फीमेल are not allowed, मतलब फीमेल यहाँ फॉर्म को नहीं भर सकती है। यहाँ ईमेल आईडी आपको लिखना है, फिर ईमेल आईडी को कंफर्म करना है। यहाँ आपको मोबाइल नंबर लिखना है और जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपको मोबाइल नंबर पे ओटीपी चला जाएगा। ओटीपी भेजते ही फ्रेंड्स आपके मोबाइल पे और ईमेल दोनों पे ओटीपी जाता है। ईमेल वाला ओटीपी ईमेल वाले बॉक्स में लिख देंगे जो कि मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लिखा हुआ है, और मोबाइल वाला ओटीपी आप मोबाइल वाले बॉक्स में लिख देंगे। यहाँ पूछ रहा है कि आप इस भर्ती के बारे में किस प्रकार से जाने, तो यहाँ पे फेसबुक है, बहुत सारे ऑप्शन है, इंस्टाग्राम, यूट्यूब भी है, तो आप जैसे भी जाने आप यहाँ चूज कर लेंगे। फिर यहाँ पे आपको सबमिट करना है। सबमिट करते ही यहाँ पे आपका जो है पासवर्ड जो है क्रिएट हो जाता है। सिस्टम जनरेटेड पासवर्ड आपके मोबाइल पे भेज दिया जाता है और आप साइन अप भी हो जाते हैं, आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। मेल और मोबाइल दोनों पे जो है पासवर्ड एक चला गया है, आप नोट कर लेंगे, ओके करेंगे। ओके करते हैं आपको जो है रिडायरेक्ट कर देगा कहाँ पे, तो लॉगिन पेज पे। अब यहाँ पे क्या करेंगे, अपना ईमेल एड्रेस को लिखेंगे, पासवर्ड जो आपको प्राप्त हुआ है एसएमएस के तौर पे उसको यहाँ लिखेंगे, कैप्चा कोड भर के लॉगिन करेंगे। लॉगिन करते हैं फ्रेंड्स, अब आपको बोलेगा कि आप एक पासवर्ड को बनाइए, रीसेट करिए पासवर्ड को, यानी पुराना वाला जो पासवर्ड आपको प्राप्त हुआ एसएमएस के तौर पे वो अब आपका बदल जाएगा, यानी रीसेट करना है पासवर्ड को। तो यहाँ एक नया पासवर्ड आप बना लेंगे, जैसा चाहे वैसा पासवर्ड आप बना सकते हैं। मैं एग्जांपल को बात करूं तो मान लीजिए आपका नाम राजू है तो R A J U at the rate one two three ऐसे करके पासवर्ड बनेगा। ध्यान देना है आठ से सोलह कैरेक्टर के बीच का होना चाहिए, आठ से कम नहीं होना चाहिए और सोलह से ज्यादा जो है नहीं होना चाहिए।
At the rate lower upper case special character वगैरह यूज करके पासवर्ड क्रिएट करेंगे। फिर इस कैप्चा कोड को आपको भरना है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है आप भरेंगे, उसके बाद से कंटिन्यू करेंगे, आपका पासवर्ड जो यहाँ पे रीसेट हो जाएगा। इस प्रकार से देखिए पासवर्ड रीसेट सक्सेसफुली, आपको ओके करना है। तो कंटिन्यू करते हैं, आपका पासवर्ड जो है रीसेट हो जाता है। अब यहाँ देखेंगे तो आपको इस प्रकार से जो है आप डायरेक्टली लॉगिन भी हो जाते हैं। अब आपका यहाँ पे फॉर्म जो है खुल जाता है। यहाँ पे आपको ये सारे स्टेप्स को कंप्लीट करने हैं, तो एक एक चीजों को बताऊंगा, वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपको सारी इंफॉर्मेशन समझ में आ सके। यहाँ से भी एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। अब आपको नीचे आना है, यहाँ आपको एग्री करना है, यहाँ सबमिट करना है। अब यहाँ पे देखेंगे तो आपने जो रजिस्ट्रेशन करते वक्त जानकारी दिया था वो सारा जानकारी शो होगा। आपका नाम, father's name, mother's name, email ID, mobile number show होगा। यहाँ सेकेंडरी ईमेल आईडी मांग रहा है, अगर आप देना चाहते दीजिए, वरना इसे छोड़ दीजिएगा, ऑप्शनल है। यहाँ नेशनलिटी ऑलरेडी रहेगा, जेंडर ऑलरेडी रहेगा। अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर देना चाहते दीजिए, वरना इसे भी आप छोड़ सकते हैं, जरूरी नहीं है। यहाँ मैरिड है कि अनमैरिड है, यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि आपके पास आधार कार्ड है, आपको हाँ करना है और यहाँ पे आधार नंबर लिखना है और आधार नंबर को दोबारा कंफर्म करके यहाँ पे जो है डिक्लेयर कर देना है। अगर आधार कार्ड नहीं है तो आप इसे नो भी कर सकते हैं। तो इसके जगह पे आपको दूसरा कोई आईडी प्रूफ देना हो, जैसे PAN card, voter ID card या डीएल या पासपोर्ट, कोई भी आईडी दे सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे डीएल चूज किया तो डीएल संख्या दे देंगे, दोबारा डीएल संख्या को लिख देना है, नाम लिखना है और फिर यहाँ पे परमानेंट बॉडी में पहचान बताना है, जैसे बॉडी का पहचान, जैसे तिल का निशान, कटा का निशान, जला का निशान, ये आपको बताना है। दो बताना है, मार्क वन और मार्क टू, तो ऐसे आप बता सकते हैं। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो मैं कहूंगा कि आप आधार कार्ड ही दीजिए, वो बेहतर रहेगा। फिर इसको डिक्लेयर करके अपना यहाँ पे नाम लिखेंगे और यहाँ पे अपना जो ये देखिए आईडी कार्ड नेम, मतलब क्या कि आपके आधार कार्ड पे जैसा नाम है वही आपको यहाँ पे लिखना है और बॉडी में पहचान यहाँ पे आपको दो दे देना है। इसके बाद से आपको कैटेगरी बताना है, आप अनरिजर्व है या ओबीसी है। मान लीजिए हम ओबीसी चूज करते हैं तो यहाँ बोलेगा कि candidates belonging OBC but coming in the creamy layer are apply to unreserved category, और नॉन क्रीमी लेयर में जो आता है वो भी ओबीसी का लाभ ले सकता है, जो क्रीमी लेयर में आएगा वो इसका अनरिजर्व में काउंट करे जाएंगे। अब ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर की जानकारी यहाँ पे आपको देना होगा, जैसे कि आपको बताना होगा कि आपका जो है सर्टिफिकेट कब इशू हुआ है, और ये सेंट्रल लेवल का है, क्योंकि वैकेंसी जो है सेंट्रल लेवल का, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की वैकेंसी है, तो आपको सेंट्रल लेवल का ओबीसी देना होगा अगर आप ओबीसी से आते हैं तो। और यहाँ पे कैटेगरी सर्टिफिकेट की वैलिडिटी क्या है, वैलिडिटी डेट मेंशन है उस पर, तो आप इसको चूज करके और कब एक्सपायर हो रहा है आपका ओबीसी एनसीएल वो बता देंगे, नहीं मेंशन है तो इसको आप चूज कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको ऐसे भरना है। अगर आप मान लीजिए यहाँ पे आते हैं ईडब्ल्यूएस, तो ईडब्ल्यूएस से आपको यहाँ पे जो है आपका बनवाना है, जो कि पच्चीस दो हज़ार पच्चीस तक वैलिड हो। ईडब्ल्यूएस की जानकारी यहाँ पे आपको देंगे, सर्टिफिकेट कब आपने बनवाया हुआ है और वैलिड है कब तक, वो आपको यहाँ पे बता देना है। तो ऐसे बताना है। शेड्यूल्ड कास्ट से आते हैं तो आप यहाँ पे देखेंगे तो इस तरह से आपको बोला गया है कि आपको जो है यहाँ पे अपना जो है जाति प्रमाण पत्र देना होगा। अब ये सेंट्रल लेवल का नहीं होता है, एससी एसटी का जो भी जाति प्रमाण पत्र बनता है, जो आप ब्लॉक स्तर पे, अंचल स्तर पे जो भी बनवाते हैं, अनुमंडल स्तर पे, वही आप यहाँ पे दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। यहाँ पे सेंट्रल लेवल का आपको ओबीसी और ईडब्ल्यूएस यहाँ पे आपको देना होता है। अब यहाँ पे आप इस तरह से अपना जो है जाति के बारे में बता दीजिएगा। अब यहाँ डेट ऑफ बर्थ की चॉइस करना, आप डेट ऑफ बर्थ यहाँ से ओपन होगा कैलेंडर, आप यहाँ से पहले ईयर को कंफर्म करेंगे, फिर आपका मंथ आएगा, फिर आपको डेट चूज कर लेना है। यहाँ proof of date of birth में आप क्या देना चाहते हैं, बर्थ सर्टिफिकेट देना चाहते हैं या दसवीं क्लास का मार्कशीट देना चाहते हैं, तो दोनों में से कोई भी आप दे सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे दसवीं क्लास का मार्कशीट चूज किया तो यहाँ दसवीं क्लास का मार्कशीट आपको अपलोड करना होगा। अगर हम बर्थ सर्टिफिकेट बनवाए हैं तो बर्थ सर्टिफिकेट चूज करेंगे तो बर्थ सर्टिफिकेट यहाँ पे हमको अपलोड करना होगा।
तो जो भी आप यहाँ देना चाहते हैं बर्थ सर्टिफिकेट के प्रूफ के तौर पे, वो आप यहाँ पे चूज करके उसका डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे आपको अपलोड करना है। जो भी डॉक्यूमेंट्स आप यहाँ अपलोड करेंगे वो 50 से 150 केबी के बीच होना चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में ही आपको अपलोड करने हैं। और एज रिलैक्सेशन आपको चाहिए तो यहाँ पे यस कर दीजिएगा, अगर आपको फी माफ है तो यहाँ पे ऑटोमेटिक रहेगा। अब यहाँ पे देखेंगे तो आईडी प्रूफ, यानी जो आप यहाँ आईडी प्रूफ दे रहे हैं जानकारी, जैसे हम यहाँ पे आधार कार्ड दे रहे हैं तो आधार कार्ड यहाँ पे अपलोड करना है। और आधार कार्ड अपलोड करेंगे तो विशेष ध्यान दीजिएगा, फ्रंट और बैक दोनों एक पेज पे दिखना चाहिए जो भी आप जेपीजी फॉर्मेट में बना रहे हैं। अगर आप यहाँ पे जो है दूसरा आईडी प्रूफ दे रहे हैं, जैसे कि आपके पास यहाँ नो करके और यहाँ आप चूज करते हैं वोटर आईडी कार्ड, तो वोटर आईडी कार्ड यहाँ पे आपको अटैच करना है। अगर आप चूज करते हैं पासपोर्ट, तो पासपोर्ट यहाँ पे आपको अटैच करना होगा। तो जो आईडी प्रूफ आप यहाँ पे चूज करेंगे वही आप यहाँ पे अटैच भी करेंगे। अब यहाँ पे आपको सेव कर देना है। सेव करते ही फ्रेंड्स आपका डाटा सेव हो जाएगा, आपका यहाँ पे पोस्ट आ जाएगा। आप यहाँ पे पोस्ट को चूज करेंगे, नाविक जीडी ही केवल आ रहा है और इसी की वैकेंसी अभी निकली हुई है। आप यहाँ पे इसको चूज करके सेव कर देंगे। सेव करते ही आपको ओके कर देना है। अब अगले स्टेप में आपको जो है अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की जानकारी भरनी है। आप दसवीं क्लास पास हो चुके हैं, यहाँ देखिए दसवीं का है, यहाँ बारहवीं का है, तो दोनों को बारी बारी से भरना है। तो पहले हम दसवीं पे क्लिक करते हैं। ये देखिए दोनों का टैब अलग अलग बना हुआ है। तो पहले हम दसवीं की जानकारी भरेंगे और उसके बाद से बारहवीं की। तो पहले हम दसवीं पे क्लिक किए हुए हैं, यहाँ पे आपको बताना है दसवीं पास है, पास। आपका बोर्ड कौन सा है, यहाँ से सभी बोर्ड आएंगे, आप अपना बोर्ड चूज करेंगे और यहाँ सर्टिफिकेट नंबर आपको दसवीं का दे देना है। अब यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि आपका परसेंटेज है, तो परसेंटेज चूज करिए, पासिंग ईयर बताइए, यहाँ से जो भी आपका पासिंग ईयर रहा है आप यहाँ से चुनाव कर लेंगे जो भी आपका रहा है। उसके बाद से आपके पास कोई एडिशनल मार्कशीट है दसवीं क्लास का, जैसे बहुत सारे लोग क्या होता है ना कि कुछ मार्क्स कम हो जाते हैं, फेल हो जाते हैं किसी विषय में, तो वो जो है दोबारा एग्जाम देके पास होते हैं। तो इस प्रकार के आप कंडीशन में है तो आप यहाँ पे यस करके और दूसरा मार्कशीट को भी अटैच करेंगे, नहीं तो नो कर दीजिएगा। How many subjects were in tenth, आपके टेंथ में कितने सब्जेक्ट्स हैं, पांच, तो पांच, छह है तो छह, इस तरह से आप यहाँ पे बता देंगे। अब यहाँ पे आपको क्या करना है ना, ऐड सब्जेक्ट पे क्लिक करना है और सभी सब्जेक्ट का नाम यहाँ पे आपको लिखना है। जैसे मान लीजिए आपको हिंदी पढ़े तो हिंदी आप यहाँ चूज करेंगे। ऑब्टेन्ड मार्क्स, हिंदी में आपको 80 नंबर मिला है 100 में, आप यहाँ 100 लिख के ऐड कर देंगे। फिर आप पढ़े हैं मान लीजिए मैथ, तो आप मैथमेटिक्स चूज करेंगे, आपको मिला इसमें 70, 100 का होता है, ऐड कर दीजिएगा। तो सभी विषय को आप जो यहाँ पे क्या करेंगे, ऐड कर लेंगे, जो भी आपका विषय है। इस प्रकार से आपको बारी बारी से ऐड कर लेना पांचों पांचों विषय का। मैट्रिक की जानकारी ऐड करने के बाद यहाँ पे आपको सेव कर देना है। ये भी डाटा आपका देखेंगे तो दसवीं की जानकारी सेव हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे बारहवीं की जानकारी को ऐड करना है, तो हम बारहवीं वाले ऑप्शन पे आ जाते हैं और यहाँ पे हमको बताना है कि बारहवीं पास है, हाँ कर देना है। बोर्ड का नाम आएगा, बोर्ड का नाम यहाँ से चूज करेंगे। सर्टिफिकेट नंबर आपको जो भी है यहाँ पे बता देना है। उसके वजह से परसेंटेज है कि सीजीपीए आपको बताना है, कब आप पासिंग ईयर है आप ये बता देंगे, और आपके पास कोई एडिशनल मार्क्स है तो यस करेंगे वरना नो करेंगे। फिर आपको बताना है कौन कितने सब्जेक्ट आपने बारहवीं पढ़े हुए हैं वो आप यहाँ बता देंगे। पहले फिजिक्स का बोल रहा है कितना मार्क्स आपको मिला हुआ है कितना में, फिर आपको मैथ का बोल रहा है कितना में कितना मार्क्स मिला हुआ है। अब यहाँ पे ऐड पे क्लिक करेंगे तो और भी बहुत सारे विषय ऐड करने का आ जाएगा। आप बारी बारी से सबको क्या करेंगे यहाँ पे जो है ऐड कर लें। तो हम यहाँ पे जो है बाकी विषय को भी यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे जो है बारहवीं की जानकारी को भी यहाँ पे ऐड कर लिया है। अब इसे भी कर देते हैं सेव। अब देखिए अभी डाटा सेव हो गया। अब हमारा जो है अगला स्टेप आ जाता है कम्युनिकेशन डिटेल्स, मतलब क्या कि आप अपना एड्रेस को भरना है। तो परमानेंट एड्रेस पूछ रहा है, तो पहले आप अपना परमानेंट एड्रेस बताएंगे। हाउस या स्ट्रीट बोल रहा है तो हाउस नंबर पता है तो भरिए, वरना स्ट्रीट है तो स्ट्रीट भी बता सकते हैं, लैंडमार्क है तो भरिए, वरना इसे भी आप यहाँ पोस्ट लिख सकते हैं या थाना लिख सकते हैं, ऐसे करके आप लिखना होगा। जैसे बहुत सारे लोग गांव से आते हैं तो गांव में मान लिया आपका नाम, गांव का नाम रामपुर है तो विलेज रामपुर, ऐसे देख रहा ना। पोस्ट जो भी आपका है तो आप पोस्ट यहाँ पे क्या करेंगे, लिख देंगे। तो ऐसे आपको क्या करना होता है, अपने एड्रेस को भरना होता है। जो भी पोस्ट है आप यहाँ पोस्ट का नाम लिख दीजिएगा। फिर यहाँ ये स्टडी कोड बोल रहा है तो छोड़ दीजिएगा, मैंडेटरी नहीं है। आप अपना राज्य चूज करेंगे, फिर यहाँ डिस्ट्रिक्ट आएगा, डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे, फिर यहाँ आपको सब डिस्ट्रिक्ट आएगा, आपको यहाँ पे सब डिस्ट्रिक्ट देखना है कौन सा है वो चूज करेंगे। पिन कोड आपको लिखना है, पोस्ट ऑफिस यहाँ पे अगेन बोल रहा है तो पोस्ट ऑफिस बॉक्स में पोस्ट ऑफिस लिख दीजिएगा। अब यहाँ पे पूछ रहा है प्रेजेंट एड्रेस, करंट एड्रेस, तो अगर आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो इसको टिक करेंगे, सेम सेम ऊपर वाला कॉपी हो जाएगा, अलग है तो अलग अलग भी आप लिख सकते हैं। किस राज्य के आप निवासी हैं वो आपको चूज करना है। फिर यहाँ पे आपको बताना है कि आपका जो है कौन सा जो है डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट भी आपको चूज करना है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट मांग रहे हैं, निवास प्रमाण पत्र की भी जानकारी आपको देना होगा, तो निवास का सर्टिफिकेट नंबर आपको लिख देना है। फिर आपका जो है इशू डोमिसाइल सर्टिफिकेट, कब आपका जो डोमिसाइल इशू हुआ है ये भी आपको यहाँ पे बता देना है, जो भी आपका डेट है। उसकी वजह से निवास प्रमाण पत्र यहाँ पे चूज कर लेना है। जेपीजी में पचास से डेढ़ सौ के बीच आपको निवास प्रमाण पत्र को यहाँ पे अटैच करना है जेपीजी में। इसको भी आप क्या करेंगे, यहाँ पे सेव कर देंगे। अगले स्टेप में आप पूछ रहा है कि क्या आपको कभी डिस्चार्ज किया गया है आर्मी, नेवी, एयरफोर्स से, तो आप यहाँ यस करेंगे वरना नो करेंगे। ये सब आपके कुछ डिस्क्लेमर के बारे में एडिशनल जानकारी पूछ रहा है। क्रिमिनल प्रोसीजर के बारे में आपसे पूछ रहा है कि आपको कोर्ट के द्वारा कभी जो है केस वगैरह हुआ है, यस नो में आपको बताना है। तो आप यहाँ पे पढ़ेंगे सारी जानकारी को। आपको कभी जो है अरेस्ट किया गया है तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे यस नो में बता देंगे, पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। इसके वजह से पूछ रहा है have you at any time processing that the this application has been convicted court या इंडिया, मतलब आपको कोर्ट के द्वारा कन्विक्टेड किया गया, यस नो आपको बताना है। आप कोर्ट के बारे में आपसे पूछ रहा है तो ये सब भी आप यस नो में बताएंगे। Have you ever been debarred, क्या आपको कभी जो निष्कासित किया गया आर्मी, नेवी, एयरफोर्स से, तो आप उसको भी जानकारी यहाँ देखेंगे दे दें, तो ये आप पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। उसके बाद आपको सबमिट कर देना, तो सारा का सारा नो ही होगा, मेरे केस में नो होगा, आप भी देख लीजिएगा क्या आपको यस नो करना है। ये भी सेव हो जाएगा, ओके करेंगे। अगले स्टेप में अब आपका आ जाता है ये सब प्रोसेस, ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, समझिए। पहले यहाँ पे आपको देखेंगे तो यहाँ पे लाइव आपको इमेज भी कैप्चर करना है। इसके अलावा इस प्रकार से जो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी आपको अटैच करना है, जिसपे आपको ब्लैक स्लेट पकड़ के उस ब्लैक स्लेट पे व्हाइट चौक से कैपिटल लेटर में आपका नाम लिखा होना चाहिए और वहां पे कब आपने फोटो खिंचवाया हुआ है डीओपी लिख के, और आपको जो है फोटो जिस दिन खिंचवाया हुआ है उसका डेट भी लिखा होना चाहिए। तो हाल ही का आपको जो है फोटो यहाँ पे लगाना है, ध्यान दें पुराना फोटो नहीं लगाना है। और यहाँ पे आपको जो है सिग्नेचर को स्कैन करना है और यहाँ लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन को स्कैन करना है। देखिए यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है, अंगूठे का निशान लेफ्ट वाला, बाएं हाथ के अंगूठे का निशान। अब यहाँ पे आपको ये सब कैप्चर भी आपको करना है लाइव वाला। अब देखिए पहले हम क्या करते हैं, इसको अपलोड कर लेते हैं, उसके बाद ही आपका यहाँ पे जो है ये कैप्चर होगा लाइव वाला। अब ध्यान देना ये भी है कि जो भी पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आप अपलोड करेंगे उसका जो फाइल नेम है वो आपको पासपोर्ट अंडर स्क्वायर फोटोग्राफ नाम से सेव होना चाहिए। सिग्नेचर का फाइल नेम आपका जो है सिग्नेचर के नाम से सेव होना चाहिए। थंब इंप्रेशन का फाइल नेम जो है आपका थंब अंडर स्क्वायर इंप्रेशन के नाम से सेव होना चाहिए। मैं आपको दिखाना चाहूंगा, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं पासपोर्ट अंडर स्क्वायर फोटोग्राफ के नाम से हमने इसे जो है किया हुआ है। आप भी इसे रीनेम कर लीजिएगा। यहाँ पे जैसे जैसे यहाँ पे लिखा गया है ना, ये बताया गया कि पासपोर्ट का रीनेम क्या होना चाहिए, फाइल नेम, तो इसी तरह से आपको यहाँ पे कर लेना है, रीनेम कर देना है। सिग्नेचर का सिग्नेचर और थंब का थंब अंडर स्क्वायर इंप्रेशन। तो इसी से आपको आपको यहाँ पे क्या करना है, अपलोड करना है। चलिए हम इसे अपलोड कर लेते हैं। फोटो सिग्नेचर अपलोड करने के बाद से आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको लाइव कैप्चर करना है इमेज को। तो यहाँ पे आपको जो है स्टार्ट कैमरा पे क्लिक करेंगे, यहाँ अलाउ आएगा, अलाउ कर देंगे। अलाउ करते हैं आपका कैमरा ऑन हो जाएगा और देखिए इस प्रकार से आपका जो है आ रहा है। अब थोड़ा सा ध्यान से समझिए यहाँ पे क्या कह रहा है। ये जो आपको सर्कल दिख रहा है ना, ये रेड करके, इसी सर्कल के अकॉर्डिंग आपको जो है सभी चीजों को कंफर्म करना। अब देखिए बोल रहा है थोड़ा सा आप जो है थोड़ा सा आप नीचे आएंगे ना, यहाँ देखिए बोल रहा है मूव बैक, थोड़ा सा इसको छोटा करता हूँ ताकि आपको समझा सके। देखिए समझिएगा तभी आप जो यहाँ पे कर पाए। बोल रहा है मूव बैक, तो हम थोड़ा सा पीछे जाएंगे। ये देखिए अब आ गया, ग्रीन हो गया ना। ग्रीन होते यहाँ पे कैप्चर इमेज पे क्लिक करेंगे, हमारा इमेज जो है कैप्चर हो जाएगा। अगर हम थोड़ा सा भी इसके मतलब दायरे से हटेंगे ना साइड में, तो देखिए यहाँ पे रेड हो जाएगा। बोला मूव बैक, बैक कह रहा है जाने के लिए, देख रहे हैं ना। तो इमेज आपको कैप्चर पे ध्यान देना है, तभी आपका अच्छे से यहाँ पे ग्रीन होगा, जब तक इसके डायरेक्शन के अकॉर्डिंग नहीं चलेंगे आप। अभी देखेंगे ना यहाँ पे रेड और ग्रीन हो रहा है ना। अभी मान लीजिए हम इधर हो जाते हैं या और पास हो जाएंगे तो कहेगा कि मूव बैक, देख रहा है ना, या और कोई मतलब हम चले जाते हैं साइड में, तो ये डायरेक्शन यहाँ दे रहा है मूव बैक या फ्रंट या जो भी है, आपको यहाँ पे डायरेक्शन देगा। और फिर यहाँ पे जैसे ही ये इसके दायरे में आप आ जाएंगे तो ये बोलेगा कि अब आप कैप्चर करिए। देख रहे हैं ना, हम इसके दायरे में आ गए, ग्रीन भी हो गया। अब हम यहाँ पे कैप्चर पे क्लिक करेंगे ना, ये कैप्चर हो जाएगा इजिली। अब तो ये समझ गए आप। अब आपको समझाते हैं कि आपको बैक में ना आपको क्या करना है ना, कोई भी ऑब्जेक्ट्स नहीं दिखना चाहिए। कोई एक सादे बैकग्राउंड पे चले जाइए, किसी भी दीवार के सामने चले जाइए, कोई ऐसा दीवार के पास जाइए जिसमें कोई सादा बैकग्राउंड हो, व्हाइट हो, येलो, कोई भी बैकग्राउंड हो सकता है, मतलब सादा होना चाहिए, फ्रेश होना चाहिए। और ये भी ध्यान देना आपको कि कोई भी पीछे सामान वगैरह ये सब नहीं दिखना चाहिए, बिल्कुल आपका चेहरा जो है सही साफ सुथरा दिखना चाहिए और चेहरे पे लाइट आनी चाहिए, आपका चेहरा समझ में आए कि कोई भी फोटो देखे तो आपका चेहरा समझ में आए, तो वैसा आपको फोटो, जैसे मेरे केस में देखिए धुंधलापन हो रहा है तो थोड़ा मैं यहाँ लाइट जला दूंगा मोबाइल से या कोई और व्यवस्था लगा के, तो हमारा जो है यहाँ पे चेहरा और फ्रेश हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, ये सब व्यवस्था करते हुए ही फोटो को खींचेंगे। तो सबसे बढ़िया है गाँव में आप जाइए, धूप में चले जाइए, सबसे बढ़िया है। मोबाइल से अगर खींचना चाहते हैं तो वो भी आपका हो जाएगा। देखिए थोड़ा सा चेहरा में हमारा जो देखिए आ गया। अब हम यहाँ पे कैप्चर, देखिए कैप्चर हो गया। तो प्लीज अपलोड सेव, सेव, अच्छा पहले हमको ऊपर वाला को सेव करना होगा। अच्छा मैंने सेव नहीं किया, इसको पहले हमें सेव करना होगा। एरर आ गई, अब सेव हो गया। अब हम यहाँ पे करेंगे कैप्चर, ये देखिए आ गया हमारा। अब मैं इससे थोड़ा सा बोल रहा है मूव बैक, हाँ आ गया।
थोड़ा सा पुअर हो रहा है इमेज, मतलब बोल रहा है कि थोड़ा और फ्रेश जो है आप जगह पे जाइए, तो हम उसी तरह से क्या करेंगे यहाँ पे जो है आ, देखेंगे और जो भी होगा हम इस तरह से क्या करेंगे, कैप्चर करेंगे। क्वालिटी कैप्चर थोड़ा पुअर हो रहा है, मतलब बोल रहा है कि और साफ सुथरा आपको कैप्चर करना है, तो मैं उसी हिसाब से क्या करूंगा, सेट करके यहाँ कैप्चर कर लूंगा और उसके बाद से सेव कर दूंगा इसको भी। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं हमने यहाँ पे जो है फोटोग्राफ को जो है कैप्चर कर लिया है लाइव वाला, और यहाँ पे हम कर देंगे सेव, ये भी हमारा डाटा जो है सेव हो जाएगा, ओके कर देंगे। अब हमारा अगले स्टेप में आ जाता है यहाँ पे कि आपको जो है यहाँ पे सिटी प्रीफरेंस देना है कि आप एग्जाम सेंटर कहाँ लेना चाहते हैं, यहाँ पे यस कर दीजिएगा। और यहाँ पे आपको जो है जहाँ भी एग्जाम सेंटर लेना चाहते हैं जिस भी राज्य में, आप यहाँ चुनाव करेंगे और उसका जो एग्जाम सेंटर यहाँ शो कर देगा कि उस राज्य में कहाँ का एग्जाम सेंटर बनाए गए हैं, तो आप यहाँ पे चुनाव कर लीजिएगा, जहां भी आप लेना चाहते हैं वहां आप ले सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। अब आता है दूसरे स्टेज का एग्जाम सेंटर आप कहाँ लेना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको जो है दो जोन ऑलरेडी यहाँ पे चूजन रहेगा, जो आपका प्रेजेंट एड्रेस है उसके अकॉर्डिंग यहाँ उठा लेगा और यहाँ पे आपको अपने अकॉर्डिंग चुनाव कर लेना है। और फिर जो है बाकी का जोन आप कहाँ रखना चाहते हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं, जहां भी आप रखना चाहते हैं वहां आप जो चुनाव कर सकते हैं, आपके ऊपर है कि आप कहाँ जाना चाहते हैं एग्जाम सेंटर के लिए। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे, इसे भी सेव कर लीजिएगा। अब आपका अगला स्टेप आ जाता है प्रीव्यू। यहाँ पे ये आप जानकारी को वेरीफाई करें कि जो भी आपने यहाँ पे जानकारी दिया सब चीज सही है, अगर इसमें कुछ भी गलती है तो आप इसे सुधारेंगे। यहाँ देखिए हर एक सेक्शन में एडिट का बटन बना हुआ है, आप एडिट कर सकते हैं, नहीं गलती है तो आप सिंपल जो है क्या करेंगे, फाइनल सबमिट कर देंगे। ये देखिए यहाँ पे हर एक सेक्शन में एडिट बना हुआ है कि क्लास टेंथ में, ट्वेल्थ में, एडिशनल में जो भी है, आप यहाँ से जो है इसे एक्सपेंड कर सकते हैं। यहाँ एरो पे क्लिक करेंगे एक्सपेंड हो जाएगा और आप जानकारी को एडिट कर सकते हैं अगर आपको लग रहा है कि कहीं पे भी गलती हो गया है तो। फिर यहाँ पे आपको सिटी लिखना है कि आप कहाँ से फॉर्म भर रहे हैं या जो भी आपका गांव का एड्रेस है वो लिख सकते हैं, और मतलब सिर्फ नाम लिखना है उसका। फिर इन सबको डिक्लेयर करना है और इन सबको आपको टिक करना है ऐसे। उसके बाद से ये पूछ रहा है कि आ, क्या आपने जो है प्रीव्यू चेक किया हुआ है, आपको यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू पे क्लिक करके देखना ही पड़ेगा पहले, वरना आपका ये सबमिट नहीं होगा। हम यहाँ प्रिंट प्रीव्यू पे जो है क्लिक करके देख लेंगे और यहाँ पे पूछ रहा है कि आपने प्रिंट प्रीव्यू देखा, आपको हाँ कर देना है। ये पूछ रहा है कि क्या आप जो एडिट करना चाहते हैं एप्लीकेशन को, आपको यहाँ पे नो कर देना है, नहीं एडिट करना है। ये कह रहा है कि क्या आपने एडिट ऑप्शन का यूटिलाइज किया प्रिंट प्रीव्यू देखने के बाद से, आपको यहाँ पे यस नो में बताना है। इसकी वजह से पूछ रहा है कि आप जो अपना फॉर्म फाइनल सबमिट करना चाहते हैं, यहाँ पे आपको यस कर देना है। तो ऐसा आप देख लीजिए, मैंने यस नो किया, आप भी कर सकते हैं। फिर यहाँ सेव कर देना है, इस प्रकार से आएगा, आप अपनी जानकारी को भी वेरीफाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको टिक करना है, इसके बाद से आपको यहाँ पे जो है टिक करना है इन सबको और फिर यहाँ पे कंफर्म कर देना है। आपका फॉर्म जो है फाइनल सबमिट हो जाएगा। ये देखिए आपका फॉर्म फाइनल सबमिट भी हो गया और यहाँ पे आपको अगेन फाइनल सबमिट का ऑप्शन दोबारा आ रहा है, तो आप दोबारा यहाँ क्लिक कर दें, आपका फॉर्म फाइनल सबमिट हो जाएगा। उसके बाद से आप प्रिंट आउट निकाल के जो है हार्ड कॉपी अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। अगर आपको एप्लीकेशन फी लगेगा तो इसके बाद आपको एप्लीकेशन फी जमा करना होगा, उसके बाद से आपको जो फाइनल प्रिंट आउट निकलेगा। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स हमने डिस्कस किया Indian Coast Guard GD के लिए कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है Step by step. अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।